उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में इस वक्त स्पीकर यानी सभापति की कुर्सी को लेकर तनातनी जारी है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश विधान परिषद के स्पीकर रमेश यादव अभी हाल ही में रिटायर हो गए। उनका कार्यकाल पूरा हो गया, जिसके बाद विधान परिषद में अपना सभापति बनाने को लेकर सपा और भाजपा में सीधा टकराव हो रहा है। यूं तो पूर्ण बहुमत में विधान परिषद में samajwadi party है। samajwadi party के पास इस वक्त पचपन विधायक, वहीं भाजपा के पास सत्ताईस विधायक विधान परिषद में हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर भारतीय जनता पार्टी कैसे अपना स्पीकर बना रही है, तो बात यहीं से शुरू होती है, यानी राज्यपाल साहब से। सभापति के ना मौजूद रहने पर राज्यपाल को यह अधिकार है कि राज्यपाल किसी भी सदस्य को पोर्टल स्पीकर नियुक्त कर सकते हैं। इसी नियम के अनुसार राज्यपाल आनंदीबेन पटेल झांसी से एम एल सी कुंवर मानवेंद्र सिंह को विधान परिषद का सभापति चुकी हैं और शपथ भी दिला चुकी हैं। वहीं samajwadi party का और विपक्षी दलों का कहना है कि नियम के अनुसार protem speaker वो बनना चाहिए जो सदन में वरिष्ठ हो। अब आते हैं आरोप और प्रत्यारोप पर। सपा के द्वारा यह आरोप लगाया गया है कि भारतीय जनता पार्टी protem speaker के जरिए सदन चलाना चाहती है और चुनाव ना करके नए स्पीकर का चयन नहीं होने देना चाहती।
जो विधान परिषद में नियमावली में है कि protem speaker सर्व जो सीनियर होगा सदस्य वही बन सकता है, लेकिन इन्होंने इसलिए अपने मनमानी तरीके से प्रोटेम बना लिया कि अब ये चुनाव नहीं कराना चाहते, क्योंकि यहां बहुमत विधान परिषद में अभी भी samajwadi party का है, तो जो सभापति का चुनाव होगा तो हम लोग जीतेंगे। हम लोगों को सरकार से तो ये उम्मीद थी कि वो सरकार बेईमान है, लेकिन राजभवन से उम्मीद नहीं थी कि राजभवन भी बेईमान हो जाएगा। अगर राजभवन से लेकर सरकार तक सभी अगर संसदीय परंपराओं की धज्जियां उड़ाएंगे तो फिर बचेगा क्या?
इस पूरे मामले को लेकर samajwadi party का भी एक डेलीगेशन राज्यपाल को ज्ञापन दे चुका है, मगर अब देखना ये होगा कि चुनाव कब होता है, क्योंकि अठारह फरवरी से सदन की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। फिलहाल बीजेपी के एम एल सी कुंवर मानवेंद्र सिंह ने protem speaker के रूप में शपथ ले ली है और नियम के अनुसार पंद्रह दिन के अंदर स्पीकर का चुनाव भी होना है।
जो नियमावली है, स्थापित परंपराएं हैं, उसके हिसाब से चाहे विधान परिषद हो या विधानसभा हो, वरिष्ठतम सूची के आधार पर ही, वरिष्ठता के आधार पर protem speaker की नियुक्ति होती है। भारतीय जनता पार्टी तो बेमानी दूसरा नाम है, लेकिन महामहिम राज्यपाल से उम्मीद है कि विधानमंडल में न्याय होगा, विधान परिषद का जो protem speaker होगा वो न्याय के आधार पर, वरिष्ठता के आधार पर, स्थापित नियमों और परंपराओं के आधार पर चयनित होगा।
अब देखना ये होगा कि अठारह तारीख को होने वाले इस बजट सत्र से पहले विधान परिषद का नया सभापति नियुक्त हो पाता है या नहीं, या फिर protem speaker से ही सदन की कार्रवाई चलाई जाएगी। फिलहाल विपक्षी दल अब protem speaker को लेकर विधान परिषद में एक होते नजर आ रहे हैं। वहीं बीजेपी का गणित बिगड़ता हुआ दिखाई दे रहा है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की website पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.